दिल्ली की पूर्व डिप्टी सीयाम मनी से सोधिया ने जेल सी रिहाई के बाद अपने पहले भाषन में बीजेपी पर तीखा हमला बोला। उन्होंने देश में बर्ती ताना श्वाही के प्रती गंभीर चिंता व्यक्त करते हुए एंडिये और इंडिया गट बंधन के नेताओं से आवाहन किया कि भी पार्टी के लिए ही नहीं बलकि देश के लिए बलड़े। सिसोधिया ने दावा किया कि यदि विपक्ष एक चुठ होकर इस्ताना साही के खिलाफ आवाज उठाएगा तो अर्विन केजरिवाल 24 खंटे में जेल से बाहर आ जाएंगे। सिसोधिया ने अर्विन केजरिवाल को इमानदारी का प्रतीक बताते हुए कहा कि वे जेल में रहते हुए भी उनकी मालक दर्शक हैं। कि उन्होंने गीता पढ़ी और दुनिया के सोधीजों के सिक्ष्वा सिस्टम का अध्यन किया। को और मजबूत किया कि 2047 तक भारत को एक विक्सित राश्व बनाना है जिसके लिए हर बच्चे को अच्छी सिक्षा और स्वास्ति सुविधाएं प्रदान करनी होंगी। उन्होंने स्पष्ट किया कि बिना सिक्षा और स्वास्ति के कोई भी विक्सित राश्व बनने का धावा सिर्फ एक जुमला हो सकता है। मनी से सूधिया ने कहा कि विपक्ष के नेताओं पर ऐसी ऐसी धाराएं लगाई गई जो आतंकवाधियों पर लगाई जाती हैं। नोंने कहा कि जब आम आदमी पार्टी का इतिहास लेखा जाएगा तो कहा जाएगा कि सबसे मुश्किल वक्त में आम आदमी पार्टी के नेता लड़ रहे थे। बीजेपी वालों को लगता है कि वो दिल्ली सिक्ष्वा क्रांती को रोक लेंगे, नहीं कर पाएंगे, हम जान दे देंगे लेकिन डरेंगे नहीं। केंद्र कितने भी शड़ेंद्र कर लें, हम एक एक घर जाएंगे और बताएंगे कि अर्विंद के जरिवाल जी जेल में क्यों हैं। बीजेपी के तोता मेना से भारत का सम्विथान ज्यादा ताकतवर है। हम भगत सिंग के चेले हैं, इनसे नहीं डरते, सभी नेता जेल से बाहर आएंगे।